Hello students, welcome back to Maths Palace. आज हम एक्सरसाइज 2.2 स्टार्ट करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन आज हम कंप्लीट करेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। In first question find the zeros of the following quadratic polynomials. हमें कुछ इक्वेशंस दी हुई हैं, उसमें हमें जीरोस फाइंड आउट करनी है and verify the relationship between zeros and coefficient. Coefficient और जीरो के बीच में रिलेशनशिप वेरीफाई करना है। इन क्वेश्चंस को हम कैसे करते हैं, हमें जीरोस हमें पता है। सबसे पहले इस तरह की अगर आपको इक्वेशन दी है तो सबसे पहले आप इसको फैक्टर्स करेंगे। तो फैक्टर्स करेंगे तो हमें आता है फैक्टर्स कैसे करना है। x का कोफिशिएंट क्या है, वन, यहाँ एट है, वन और एट को मल्टीप्लाई करेंगे एट। तो ऐसे फैक्टर्स बनाने हैं जिनको मल्टीप्लाई करें तो एट आए, प्लस या माइनस करें तो टू आए। तो अगर मैं फोर और टू ले लूँ तो दोनों को मल्टीप्लाई कर रही हूँ तो एट आ रहा है, लेकिन एट आना है, लेकिन माइनस का साइन है तो माइनस एट आना चाहिए। और इन दोनों को जब माइनस या प्लस करें तो माइनस का साइन आए, माइनस टू आए। अब फोर में से अगर मैं टू को माइनस करती हूँ तो टू आ रहा है, लेकिन माइनस कैसे आएगा, जब मैं माइनस का साइन बड़ी स्टेटमेंट जो कि फोर है इसके साथ लगा दूँ, इस फिगर के साथ, तो माइनस टू आंसर आ जाएगा मेरा। Minus four plus two answer आ जाएगा माइनस टू। और जब इन दोनों को मैं मल्टीप्लाई करूँगी तो आ जाएगा माइनस एट। यही चाहिए। It means मुझे फोर एक्स मेरा माइनस का होना चाहिए और टू एक्स प्लस का होना चाहिए, माइनस एट। अब x common आ जाएगा, x minus four plus two x minus four. अब क्या फैक्टर्स आ गए हमारे, x plus two and x plus sorry x minus four. तो ये हमारी क्या है, ये जीरोज ऑफ this polynomial है। क्लियर। तो पी एक्स की वैल्यू, पी एक्स मीन्स ये जो हमारा पॉलिनोमियल दिया हुआ है, ये इसकी वैल्यू ज़ीरो कब होगी, पी एक्स ज़ीरो तो जब कब होगी, जब ये जो दो ज़ीरोज इसके आए हैं x plus two equal to में ज़ीरो होगा और इसकी वैल्यू आ जाएगी माइनस टू। दूसरे हमारे पास क्या ज़ीरो आई है, x minus four equal to में ज़ीरो, एक्स इक्वल टू में फोर। ये जब हम इस इक्वेशन में x की वैल्यू माइनस टू या फोर पुट करेंगे तब ये वैल्यू इक्वल टू ज़ीरो हो जाएगी। ये हमें बताना है, ज़ीरोज़ का मीनिंग ये होता है। अब देखिए हमारे पास दो ज़ीरोज़ आ चुकी हैं। अब हमें ज़ीरोज़ तो हमने फाइंड आउट कर ली, अब हमें बताना कि यहाँ लिखेंगे zeros of P x equal to में x square minus two x, ये इक्वेशन है, इसकी ज़ीरोज़ क्या हैं, are minus two and four, ये इसकी ज़ीरोज़ हैं। अब हमें क्या बताना है, वेरीफाई करना relationship between zero and coefficient. तो हम यहाँ पे लिखेंगे now sum of zero, sum of zero की हमने अभी पढ़ा था, सम ऑफ ज़ीरोज़ क्या होता है, अल्फ़ा प्लस बीटा होता है। मीन्स कि दो अगर ज़ीरोज़ है, ये अल्फ़ा और बीटा को ज़ीरोज़ माना गया है, तो इन दोनों को जब ऐड करेंगे तो क्या आनी चाहिए value, b minus b upon a के इक्वल, वो क्या है कॉफिशिएंट की वैल्यू।
तो यहाँ पे अल्फ़ा क्या है हमारा, अल्फ़ा और बीटा ये दोनों गिवन माइनस टू फोर, तो यहाँ लिखें माइनस टू प्लस फोर, क्या आंसर आ रहा है आपका, माइनस सॉरी प्लस का टू आ रहा है। और इक्वल टू में सम ऑफ जीरोस का कॉफिशिएंट के अकॉर्डिंग हम क्या फॉर्मूला लेते हैं, माइनस बी अपॉन ए। ये भी करके देख लो, minus b upon a, b क्या है हमारा टू है, ए क्या है हमारा ये वन माना जाएगा क्योंकि एक्स के कॉफिशिएंट वन है, तो माइनस टू अपॉन वन आ रहा है। तो जब माइनस बी है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो यहाँ भी टू अपॉन वन है, तो it means अगर सम ऑफ जीरो को हम कॉफिशिएंट वैल्यूज़ निकालते हैं बी अपॉन ए के, तो ए को रख के निकालते हैं तब भी हमारी वैल्यू टू अपॉन वन आएगी। और अगर हम अल्फा प्लस बीटा इस तरह से निकाल रहे हैं, सिर्फ हम ज़ीरोज़ के थ्रू ज़ीरोज़ को ऐड करके निकाल रहे हैं, तो भी वैल्यू टू आई। क्लियर, ये हमारे इसका कंपैरिजन है। सेकंड हमें निकालना product of zero. Product of zero में क्या होगा, अल्फा इंटू बीटा। अब इसमें देखिए वैल्यू माइनस टू और फोर है, आंसर क्या आ जाएगा, माइनस का एट आ जाएगा। और प्रोडक्ट निकालते हैं तो हम क्या निकालते हैं, इक्वल टू में सी अपॉन ए होता है। अब सी अपॉन यहाँ पे इक्वल टू में सी अपॉन ए करना है। अब ये देखिए सी क्या है हमारा इक्वेशन में एट है और ए क्या वन है और आ, आगे क्या माइनस का है, तो माइनस एट अपॉन वन यही आएगा सी अपॉन ए की वैल्यू भी। और हमारे जो हमने इसे ज़ीरो से वैल्यू निकाली वो भी हमारी माइनस एट आ रही है, तो it means ये कंपेयर हो गया कि दोनों की वैल्यू सेम आएंगी, यही हमें इसमें बताना था। अब देखिए सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं और क्लियर हो जाएगा आपको। अगेन सबसे पहले हमें इसके क्या फाइंड आउट करने हैं, फैक्टर्स। आप चाहें तो यहाँ लिख सकते हैं, तो ये पी एस दिया ना तो पी एस आएगा यहाँ पे, जो भी कोफिशिएंट की वैल्यू जैसे एस है तो यहाँ पे एस आएगा वेरिएबल, फोर एस स्क्वायर। अब फैक्टर्स क्या बनाने हैं, मल्टीप्लाई करें फोर, माइनस या प्लस करें फिर माइनस फोर, तो क्या फैक्टर्स बना सकते हैं। तो देखिए अगर यहाँ पे फैक्टर्स हम two S minus two S करें तो दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे प्लस का फोर आ जाएगा, यस। और जब दोनों को ऐड करेंगे माइनस तो फोर आ जाएगा और माइनस का साइन आएगा माइनस फोर एस, यही हमें चाहिए, तो ये फिर इसके फैक्टर्स हो जाएंगे। फोर एस में यहाँ दोनों में कॉमन आ जाएगा two S, two S minus one और यहाँ फिर वन कॉमन आ जाएगा, माइनस का साइन है तो अंदर के साइन चेंज हो जाएंगे, two S minus one into में टू एस माइनस वन, ठीक है। तो जब पी एस इक्वल टू में ज़ीरो होगा तो पी एस की वैल्यू हमारी ये जो दोनों आ रही है इनकी वैल्यूज़ को हम एक एक बार ज़ीरो रखेंगे, तो एस की वैल्यू क्या आ रही है वन बाय टू, और इसको भी जब हम माइनस वन इक्वल टू में ज़ीरो करेंगे ये भी अगेन सेम वैल्यूज़ हैं तो सेम ही वैल्यू आएगी, ठीक है। ये दो वैल्यूज़ आ गई one by two one by two. अब सम ऑफ ज़ीरो हमें निकालना है, सम ऑफ ज़ीरो तो क्या है वैल्यू उसकी one by two plus one by two, तो टू बाय टू आ जाएगा। देखिए one plus one two by two one आ जाएगी वैल्यू, और इक्वल टू में माइनस बी अपॉन ए इसके इक्वल होनी चाहिए। अब एक बार देख लेते हैं बी माइनस बी क्या है हमारा, यहाँ बी की वैल्यू फोर, माइनस के साथ में ये माइनस से माइनस जब क्रॉस होगा तो प्लस हो जाएगा, और ए की वैल्यू क्या है वन, तो फोर अपॉन फोर वन, तो सेम आ रहा है। अब देखिए प्रोडक्ट ऑफ ज़ीरो भी ऐसे निकाल के देख लेते हैं, उसमें भी क्या है, वन बाय टू को मल्टीप्लाई करना वन बाय टू से, आंसर आ रहा है वन बाय फोर। और ये क्या इसके इक्वल और कॉफिशिएंट के अकॉर्डिंग हम लिखे तो सी अपॉन ए के, सी की वैल्यू है वन, ए है फोर, तो क्या वैल्यू हो जाएगी वन बाय फोर, यही हमारी इसमें आ रही है प्रोडक्ट में भी, तो ये हमारा आंसर हो गया। अब देखिए सेम फिर इसमें हम क्या करेंगे, इसके फैक्टर्स निकालेंगे। Six x square minus seven x, इसको हम क्या करेंगे, एक जैसे इसका जो सीक्वेंस होता है उस सीक्वेंस में हम इसको लिख देंगे। अब हमें मल्टीप्लाई करें तो एटीन चाहिए क्योंकि सिक्स थ्री ज़ा एटीन, और जब माइनस करें तो सेवन आना चाहिए। अब क्या करें, तो इसके फैक्टर्स क्या हो सकते हैं, नाइन और टू हो सकते हैं, क्योंकि नाइन और टू लेंगे जब तो मल्टीप्लाई करेंगे एटीन आएगा, जब माइनस करेंगे सेवन आएगा। अब किसके साथ माइनस किसके साथ प्लस, तो हमें जब यहाँ पे माइनस कर रहे हैं तो माइनस का सेवन आ रहा है, इसका मतलब बड़ी स्टेटमेंट के साथ माइनस आएगा। क्लियर। तो यहाँ पे जब मल्टीप्लाई होगा तो माइनस आ जाएगा, और जब माइनस करेंगे तो बड़ी स्टेटमेंट का जो साइन आता है वो आ जाता है। क्लियर। तो हमारे फैक्टर्स क्या हो जाएंगे, minus nine x plus two x minus three, इसमें से कॉमन आ जाएगा थ्री एक्स, थ्री टू ज़ा सिक्स माइनस थ्री, यहाँ वन। अब देखिए थ्री एक्स प्लस वन, ये दो फैक्टर्स आ गए। अब जब हम इसके ज़ीरोस फाइंड आउट करेंगे तो three x plus one equal to में zero and two x minus three equal to में ज़ीरो। तो यहाँ एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारी, माइनस वन इधर जाके माइनस का हो जाएगा तो माइनस वन बाय थ्री, यहाँ पे एक्स की वैल्यू आ जाएगी थ्री बाय टू। ठीक है, तो ये ज़ीरोज़ होगी। ये आपको ना जब क्वेश्चन करना है तो मैं शॉर्टकट में कर रही हूँ आपको पूरी ऐसे, जैसे फर्स्ट क्वेश्चन हमने पूरी थ्योरी के साथ किया है, जैसे ज़ीरोज़ ये आई हैं उसके बाद हमें इसकी ये निकालनी है। ठीक है, इस तरह से करना है आपको ये। ठीक है, तो ज़ीरोज़ आपको बताने हैं, ये इसकी ज़ीरोज़ हैं, जैसे कि यहाँ लिख सकते हैं हम zeros of six x square minus seven x minus three are क्या ज़ीरोज़ हैं, minus one by three and three by two, ऐसे ज़ीरोज़ बताने हैं क्योंकि क्वेश्चन में जो पूछा उसको हमें ऐसे स्टेटमेंट में लिखना है। अब सेकंड हमें कंपेयर करना है। कंपेयर में हम सबसे पहले क्या लेते हैं, सम ऑफ ज़ीरोज़, तो सम ऑफ ज़ीरो लेंगे, क्या आंसर आएगा दोनों का, minus one by three plus three by two. तो इसका एलसीएम लेंगे, सिक्स एलसीएम आएगा, थ्री टू ज़ा और टू थ्री ज़ा फिर नाइन, आंसर आएगा सेवन बाई सिक्स, और इक्वल टू में माइनस बी अपॉन ए के होना चाहिए। अब देख लेते हैं बी क्या है यहाँ पे थ्री और ए क्या है सिक्स, तो यहाँ पे ये हमारा वन बाई टू, तो यहाँ हमने यहाँ तो यहाँ पे कुछ गड़बड़ की है। देखिए सिक्स से हमने यहाँ पे लिए one minus one by three by two, two minus का टू, टू थ्री ज़ा थ्री थ्री ज़ा नाइन, सेवन बाई सिक्स। अब ये माइनस बी अपॉन ए, तो थ्री बाई सिक्स आ रहा है यहाँ पे।
लेकिन हम क्या यहाँ पे गलती कर रहे हैं, हमने सेवन एक्स सीक्वेंस में नहीं देखा, सीक्वेंस ये सही है, ठीक है। तो ये बी है हमारा सेवन एक्स, थ्री बी नहीं है। सीक्वेंस हमेशा यही रखना है आपको, पहले टू फिर वन, डिग्री की वैल्यू पहले टू फिर वन फिर ज़ीरो, ठीक है। तो अब यहाँ पे बी के सेवन और ये सिक्स, तो सेवन बाय सिक्स आ रही है वैल्यू, यहाँ भी यही है, सेम हो गया। अब आ जाते हैं हम प्रोडक्ट के ऊपर। प्रोडक्ट ऑफ ज़ीरो में माइनस वन बाय थ्री और थ्री बाय टू को मल्टीप्लाई करना है, तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा माइनस थ्री बाय सिक्स, जो कि बन जाएगा minus one by two, equal to में सी बाय ए के होना चाहिए। सी बाय ए क्या है हमारा यहाँ पे, सी क्या है हमारा माइनस थ्री, ए क्या है टू सिक्स, ए सिक्स है, तो जब ये इसको हम काटेंगे तो क्या आ जाएगा माइनस वन बाय टू, यही आना चाहिए और यही हमारा आ रहा है। तो इसका हम ये दोनों कॉफिशेंट की वैल्यू हम रखें या फिर हम इससे निकालें, कैसे कॉफिशेंट और किसको हमने कंपेयर करना है, ज़ीरोस को, तो चाहे हम ज़ीरो से निकालें या कॉफिशेंट से निकालें आंसर सेम आएगा। चलिए अब आ जाते हैं फोर्थ क्वेश्चन पे। अगेन अब हमें यहाँ पे क्या करना है, फोर you का square plus eight u, clear, इसको लिख देंगे ज़ीरो के इक्वल। अब देखिए four u square equal to में माइनस एट यू, ठीक है। अब इसमें हम क्या कर सकते हैं, इसमें दो मेथड हैं, देखिए इसमें दोनों में कॉमन जो आ रहा है पहले वो लेते हैं, एक काम करते हैं पहले कॉमन ले लेते हैं। तो इन दोनों में कॉमन क्या है, फोर और you common आ रहा है तो ले लेते हैं, और अंदर क्या रह जाएगा u plus two equal to में ज़ीरो, और दोनों की वैल्यूज़ को ज़ीरो के इक्वल रख देंगे, u plus two भी इक्वल टू ज़ीरो हो जाएगा। तो u की वैल्यू एक तो आ गई ज़ीरो, दूसरी आ गई u की वैल्यू माइनस टू, ये ज़ीरोज हो गई। अब सम ऑफ आपको पूरा लिखना है, ज़ीरोज ये हैं, उसके बाद सम ऑफ की वैल्यू निकालनी है, सम ऑफ ज़ीरोज, ठीक है। उसके बाद फिर प्रोडक्ट निकालेंगे, सम ऑफ में क्या करेंगे माइनस टू, क्योंकि माइनस का साइन है, आप इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, कन्फ्यूजन ना हो। पहले लगा दें प्लस का साइन क्योंकि सम करना हमें, ब्रैकेट में माइनस का क्योंकि इसका माइनस है, तो बस ये क्या आ जाएगा माइनस टू और इक्वल टू में किसके इक्वल होना चाहिए माइनस बी अपॉन ए। अब देखिए इसके इक्वल है, बी क्या माना जाता है, जो टू, जो हमारी सबसे बड़ी जो डिग्री होती है वो हम उसको क्या मानते हैं, ए, सेकंड वाली डिग्री को हम टू बी मानते हैं। तो बी क्या है यहाँ पे एट, एट अपॉन फोर, तो एट अपॉन फोर जब करेंगे तो आंसर क्या आएगा हमारा टू, और माइनस का बी होना चाहिए तो ये प्लस का है तो यहाँ पे माइनस का साइन है, सेम आ रहा है। अब प्रोडक्ट में देख लेते हैं, प्रोडक्ट में हमें क्या करना है, ज़ीरो इंटू में माइनस टू, तो ज़ीरो आंसर आ जाएगा। ये किसके इक्वल होना चाहिए, सी अपॉन ए के इक्वल होना चाहिए। क्या ये है, सी क्या है यहाँ पे कुछ भी गिवन नहीं है सी, तो सी पहले से ही ज़ीरो माना जाएगा, ज़ीरो के नीचे कुछ भी रखेंगे ज़ीरो आंसर आएगा। तो ये हमारा हो गया क्वेश्चन फोर्थ पार्ट। अब देखिए फिफ्थ में क्या गिवन है, टी स्क्वायर इक्वल टू में फिफ्टीन, तो इसको जब हम ओपन करेंगे स्क्वायर को तो क्या बन जाएगा, टी प्लस इसका स्क्वायर रूट निकालेंगे, ये क्या बन जाएगा, t plus root fifteen and t minus root fifteen. जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन आ जाएगा, ठीक है। तो अब देखिए ये दोनों क्या आ गए, ज़ीरोज़ आ गए हमारे। तो बस अब इसको हम इक्वल टू ज़ीरो के लिखे के टी की वैल्यू निकालेंगे। एक तो माइनस रूट फिफ्टीन आ जाएगा, दूसरा माइनस का है तो प्लस का आ जाएगा आंसर, टी की वैल्यू रूट फिफ्टीन आ जाएगी। ये दो ज़ीरोज होगी। सम निकालेंगे, सम ऑफ ज़ीरोज़, तो सम ऑफ ज़ीरोज़ में क्या आ जाएगा, इन दोनों को क्या करना है, ऐड करना है। अब देखिए प्लस माइनस सेम है, ऐड होगा तो क्रॉस हो जाएगा, इक्वल टू में ज़ीरो, इक्वल टू में किसके बराबर होना चाहिए, माइनस बी अपॉन ए के। तो बी क्या है इसमें, बी हमारे पास गिवन नहीं है, कुछ नहीं गिवन है, तो बी क्या है, पहले से ही ज़ीरो है। प्रोडक्ट, प्रोडक्ट जब निकालेंगे तो दोनों को क्या करना है हमें, मल्टीप्लाई, माइनस का रूट फिफ्टीन एंड प्लस का रूट फिफ्टीन, तो आंसर क्या आ जाएगा, फिफ्टीन हट जाएगा और माइनस का आ जाएगा, इक्वल टू में सी अपॉन ए के बराबर होना चाहिए। सी की वैल्यू क्या है, माइनस फिफ्टीन, ए की वैल्यू क्या है, टी स्क्वायर के साथ कोफिशिएंट वन है, तो माइनस फिफ्टीन अपॉन वन, तो सेम आ रहा है ये भी। क्लियर। बहुत इजी क्वेश्चन है, बस आपको ध्यान देना है क्वेश्चंस के ऊपर कि कैसे करेंगे। अब इस क्वेश्चन में क्या करना है, ये फर्स्ट क्वेश्चन जैसा ही है, फैक्टर्स निकालने हैं। तो देखिए अब इसके फैक्टर्स निकालेंगे तो हमें मल्टीप्लाई में चाहिए ट्वेल्व और जब माइनस करें तो आए वन, क्योंकि एक्स का कोफिशिएंट वन है। तो थ्री और फोर को हम तीन चौक बारह होता है हमारा, थ्री फोर ज़ा। तो अब देखिए माइनस का साइन चाहिए माइनस में, जब माइनस करें तो इसके मतलब हमें बड़े वेरिएबल के साथ माइनस का साइन लगाना पड़ेगा। तो three x plus four x ये आएगा, तो हमारा जब माइनस करेंगे तो माइनस का एक्स आ जाएगा और जब मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का ट्वेल्व एक्स स्क्वायर आ रहा है, ठीक है। तो ये आ जाएगा माइनस फोर यहाँ पे। आप देखिए कॉमन क्या आ जाएगा यहाँ पे, थ्री एक्स कॉमन है, एक्स माइनस वन, यहाँ से फोर कॉमन लेंगे एक्स माइनस वन, तो फैक्टर्स हमारे बन गए थ्री एक्स प्लस फोर और एक्स माइनस वन। और जब इनकी ज़ीरोज़ निकालेंगे हम तो थ्री एक्स प्लस ज़ीरो करेंगे, three x equal to minus four हो जाएगा, एक्स की वैल्यू आ जाएगी माइनस फोर बाय थ्री और यहाँ से एक्स की वैल्यू आ जाएगी वन। ये ज़ीरोज़ ऑफ दिस पॉलिनोमियल। अब सम निकाल लेते हैं, सम ऑफ ज़ीरो निकालेंगे तो क्या वैल्यू होनी चाहिए, minus four by three plus one. तो जब इसको हम एलसीएम लेके सोल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, प्लस का थ्री इक्वल टू में माइनस वन बाय थ्री, जो कि होना चाहिए माइनस बी अपॉन ए के इक्वल। अब बी क्या है यहाँ पे, माइनस वन और ए क्या है थ्री, तो वन अपॉन थ्री है, ठीक है। और ये बस साथ में माइनस का साइन है तो माइनस वन अपॉन थ्री आ जाएगा।
ये देखिए हमने यहाँ पे कहाँ गड़बड़ की है, यहाँ पे हमारा प्लस का वन बाय थ्री आ रहा है, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं गड़बड़। यहाँ देखिए हमने यहाँ बोला था बड़े वेरिएबल के साथ माइनस का साइन लेंगे, लेकिन यहाँ पे मैंने लगा दिया छोटे के साथ, तो यहीं गड़बड़ होगी। तो यहाँ हमें क्या करना है, प्लस का थ्री रखना है और ये फोर जो है इसको माइनस का रखना है। तो इस क्वेश्चन को एक बार और सॉल्व कर लेते हैं। अब हमारा आएगा minus x, clear, three x, बस इसी चीज़ को हमें क्वेश्चंस में ध्यान रखना है, कहीं गड़बड़ ना हो जाए। Minus four x plus one, अब three x minus four and x plus one, और जब इनके ज़ीरोस निकालेंगे, एक्स की वैल्यूज़ निकलेंगी तो आ जाएगा x equal to four upon three और इधर एक्स की वैल्यू माइनस वन आ जाएगी। और सम निकालेंगे, सम ऑफ ज़ीरोस करेंगे तो four by three minus plus का साइन लगा सकते हैं, कंफ्यूजन ना हो ऐसे। उसके बाद फिर इसको सोल्व करेंगे तो माइनस का वन आ जाएगा। एलसीएम ले लेंगे थ्री, यहाँ four minus three equal to one by three आ गया। ये होना चाहिए equal minus b upon a के। अब माइनस बी क्या है हमारा, माइनस वन, तो minus b minus one plus का वन हो जाएगा, अपॉन में ए है थ्री, तो ये वन बाय थ्री यही आ रहा है यहाँ पे हमारा, तो ये ठीक है। अब प्रोडक्ट को देख लेते हैं, प्रोडक्ट ऑफ ज़ीरो, तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, दोनों को मल्टीप्लिकेशन फोर बाय थ्री इंटू में माइनस वन इक्वल टू में हो गया माइनस फोर बाय थ्री, और ये होना चाहिए सी बाय ए के इक्वल। क्या ये है? हाँ है। कैसे? माइनस का फोर अपॉन में थ्री, सी अपॉन ए, तो दिस इज़ आवर आंसर. तो यहाँ पे हमारा फर्स्ट क्वेश्चन ख़त्म होता है एक्सरसाइज 2.2 का। होप ये क्वेश्चन आपको समझ आ गए होंगे। फिर भी कोई डाउट रह गया हो तो you can ask in comments. Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then be happy, stay healthy and keep connected to Maths Palace.